चलो बेटा स्टार्ट है ना? देख लो स्टार्ट हो गया। अरे उधर देखिए स्टार्ट हो गया। तो चलिए देखिए, ऐसा है कि लास्ट लेक्चर में लास्ट लेक्चर मैंने यहाँ ख़त्म किया था। ठीक है, कोई बात नहीं thank you तो देखिए, ध्यान से देखिए, ये रिटर्न मैंने ले लिया है। तो अब और भी जिसको जो बता दिया है वो कर ले, और उसके बाद कल फिर बता देगा, कल फिर उसमें हम बाद में सोच लेंगे। तो चलिए लास्ट लेक्चर में मैं MATHEMATICAL TOOL टेकअप कर रहा था। लास्ट पाँच छः लेक्चर मेरे MATHEMATICAL TOOL के चल रहे थे, ठीक है ना? तो MATHEMATICAL TOOL में MATHEMATICAL TOOL में आज हम लोग MATHEMATICAL TOOL पूरा ख़त्म कर देंगे। हालाँकि समझा हम पहले चुके हैं, समझा हम पहले चुके हैं, एक एक बात आपको हम बता चुके हैं, ठीक है ना? और आप सब लोग को समझ में भी आई है, ठीक है? अब आज मैं इसको ख़त्म कर दूँगा, थोड़ा सा फोकस करिए। एक्सप्लेनेशन मैं कर चुका हूँ, रिटर्न फॉर्म में जो चीज़ें हैं उनको देखिए और तुरंत तैयार करने की आदत डाल दीजिए। क्लास की बात क्लास में ख़त्म। देखिए <clears throat> सबसे पहले बेसिक मैथ्स में एक बात आपको और देखनी है, sum of first n natural numbers. ये क्या हो गया? ये क्या हुआ? बोर्ड कहाँ पे है? ये है, अच्छा चलिए अब
Sir three dot
हाँ three dots, documents,
document fourth वाला।
basic maths, हाँ ठीक है। अब फिर से लोड हो रहा है, चल अच्छा चलिए तो ठीक है, आज आप अभी अभी लोड हो जाने दिए इसको, तो अभी आज हम लोग इसको ख़त्म कर देंगे, ठीक है ना? ख़त्म कर देंगे, क्लास का क्लास में ही तैयार कर लीजिए, ठीक है। अरे इसी पता नहीं कैसे चला गया था ये। चलिए तो
सर वहाँ पे क्लिक हो गया तो वहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड
हाँ तो ठीक है, चलिए देखिए, ठीक है ना। तो चलिए अब क्या करना है, two by seventy three
two by seventy three slash slash करिए
उल्टे पेन से इसको स्लाइड करें, हाँ तो कहाँ तक जाना है,
फिफ्टी एट
चलिए फिफ्टी एट, चलिए और, और इधर जाएँ, और इधर जाएँ, और एक और, अब ठीक है ना। तो चलिए ये वाला भी थोड़ा हम सिक्योर हो जाएं यहाँ से भी। ये क्या है, write with fine pen only, इसी की वजह से हुआ था, फाइन पेन और फिंगर्स दोनों होना चाहिए ना। तो चलिए अब, अब गौर से देखिए आप, इसमें sum of first n natural numbers, तो अगर फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स को ऐड करना है तो उसका सम आएगा n into n plus one by two. ये बात मैं समझा चुका हूँ, ये बात पहले बता चुका हूँ, <clears throat> बताया हूँ नहीं बताया हूँ बेटा, बताया हूँ ना। नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं बोलिए, जीरो,
ज़ीरो नहीं नंबर वन से इन्फिनाइट।
तो जीरो
हाँ वन से स्टार्ट होता है। Natural number one two three four so on up to infinity, ये नेचुरल नंबर है। अच्छा, कल मैं अपना वीडियो देख रहा था तो उसमें मैंने एक बात गौर से देखी कि वो जो मैंने बताया था पैराबोला का इक्वेशन, तो y is equal to A x square plus b x plus c, मैंने बताया था जनरल इक्वेशन है। फिर पता नहीं क्या पढ़ाते पढ़ाते मेरे दिमाग में कैसा क्या आ गया कि मैंने कहा इसको काट दीजिए, दिस बराबर जीरो। ये नहीं y इज, ये नहीं बल्कि y is equal to A x square plus b x plus c, ये पैराबोला का जनरल इक्वेशन है। एक्स वाई दोनों होना चाहिए ना <coughs> भाई, एक्स वाई दोनों कोऑर्डिनेट होना चाहिए ना, तो उस बात को आप सुधार लीजिएगा। वो बहुत सिंपल सी बात है, बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना, उसको आप इंप्रूव कर लीजिएगा। अब देखो बेटा इधर, अगर natural first n natural numbers का सम निकालना है तो नेचुरल नंबर क्या होता है, one two three four so up to infinity. तो फर्स्ट एन नेचुरल नंबर का के सम का मतलब है one plus two plus three plus four plus so on up to infinity. तो sum of first n natural number क्या होता है, n into n plus one by two. जैसे मान लिया आपसे पूछ लिए कि sum of first fifty natural number, तो fifty into fifty plus one by two, ये आपका आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ रही है ना भाई? क्लियर है, एकदम स्पष्ट है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन एक बार दस्तूर है, एक बार उसको कर लिया जाए तो लगेगा कोई चीज़ छूट गई, छोड़ेंगे हम कुछ भी नहीं, शुरुआत से करना है ना। तो अब आप देखिए नेक्स्ट चीज देखिए, अगर sum of square of first n natural numbers है, अगर फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स के स्क्वायर का सम है बेटा, चश्मा कभी लगता है कभी उतर जाता है, क्या बात है, आंखें कभी ठीक हो जाती हैं कभी ख़राब हो जाती हैं। देखिए अच्छा कैसा पावर है वो कि कभी लगता है कभी नहीं लगता है। अच्छा चलिए देख, ठीक है जो भी हो। तो देखिए ऐसा है कि sum of square of first n natural numbers, ठीक है ना, sum of square of first n natural numbers. तो जैसे मान लीजिए one square plus two square plus three square plus so on up to infinity, infinity की इन्फिनिटी का स्क्वायर इन्फिनिटी, इन्फिनिटी, अनंत का स्क्वायर भी अनंत होगा, ठीक है ना। तो sum of, sum of square of first n natural number क्या होगा, n into n plus one into two n plus one by six. इसको याद कर लीजिए। अगर कहीं कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते समय ये कंडीशन आ गई कि आपको फर्स्ट फिफ्टी नेचुरल नंबर्स के स्क्वायर का सम जरूरी हो गया, तो इस फॉर्मूले को लगा के आप फट से निकाल लीजिएगा। अब ये मत करिएगा कि one square plus two square four plus three square nine करके ऐड मत करिएगा, बस इस फॉर्मूले को लगाइए, खट से आपका आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ गई? ये सब कुछ बातें हैं जो आपको MATHEMATICAL TOOLS में जान लेनी चाहिए, अच्छे से पता होनी चाहिए, ठीक है ना। शायद नाइन टेंथ में ये सब बात नहीं बताई जाती है। अच्छा अब आगे की बात देखो बेटा, इधर देखो, sum of the cube of first n natural numbers क्या होगा, ये होगा। Sum of cube of first n natural numbers क्या होगा बेटा, इधर देखो, ये होगा।
क्लियर है? कोई बट नहीं है इसमें, कहीं से कोई डाउट नहीं है। बोलो भाई, एकदम स्पष्ट है? स्पष्ट है। अब नेक्स्ट बात देखिए, नेक्स्ट स्लाइड देखिए, नेक्स्ट स्लाइड देखिए। ये छोटा सा क्वेश्चन है, छोटा सा क्वेश्चन है, find the sum of first fifty natural numbers, find the sum of first fifty natural numbers. कौन लगा लेगा? हाथ उठाइए, हाथ उठाइए, और पूरे एकदम जोश में रहा कीजिए। ये नहीं कि इतनी आसान सी बात है, आती है इसमें क्या हाथ उठा दें। हाथ उठाइए, हर हाथ उठाना आपको पॉजिटिव बनाता है, ठीक है ना। सबको आता है, सबको आता है। तो sum of the first fifty natural numbers क्या होगा? आप इसको कैसे निकालेंगे? N into N plus fifty into fifty plus one by two. बात समझ में आ रही है ना? एन, हाँ, N into N plus one by two, ये फॉर्मूला लगा, ये फॉर्मूला लगाएंगे और आपका आंसर आ जाएगा। ये फॉर्मूला लगाएंगे और आपका आंसर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है बेटा? अच्छा, अब नेक्स्ट देखिए, sum of square of first n natural number, sum of square of first n natural number. तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, क्या करना है इसमें बोलिए? हाँ, बस वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, आपका फट से आ जाएगा। जो उसके पहले फॉर्मूला मैंने बताया है, क्या बताया है? N into N plus one into two N plus one upon six, उस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे, फट से आ जाएगा। एकदम साफ है बातें, एकदम साफ है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट बात देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब आपको दो तरह के प्रोग्रेशन बताए जा रहे हैं, एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन और दूसरा ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। और दोनों के बारे में मैं पहले समझा चुका हूं, बढ़िया से बता चुका हूं। बताया हूं नहीं बताया हूं बेटा? बताया हूं ना? तो देखिए, अब जैसे मान लीजिए कोई इस तरह की सीरीज है जिसमें हर दूसरी सीरीज पहली सीरीज से एक फिक्स्ड नंबर को मल्टीप्लाई करने से प्राप्त होती है, तो ऐसी सीरीज को हम ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन कहते हैं। ये आप क्लास नाइन टेंथ में भी पढ़ चुके हैं। जैसे मान लीजिए कोई सीरीज ऑफ नंबर्स हैं, इनमें से हर अगला नंबर पहले नंबर से एक, एक फिक्स्ड नंबर को मल्टीप्लाई करने से प्राप्त होता है। अगर इस प्रकार की कोई सीरीज है तो इस प्रकार की सीरीज को हम ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन कहते हैं। बात समझ में आ रही है ना? और मैंने आपको अर्थमेटिक प्रोग्रेशन भी बताया था। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बताया था, अगर इस प्रकार की सीरीज है कि सीरीज का हर दूसरा टर्म, हाँ, उसके पहले के टर्म में एक फिक्स्ड नंबर ऐड करने से प्राप्त होता है, तो इस प्रकार की सीरीज को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है ना। इसको हम क्या कहते हैं? अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। तो अब आप देखिए ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन आपका का जनरल फॉर्म ये है। तो वही जो बात मैंने बताई उसी हिसाब से है। पहला टर्म ए है, दूसरा ए इंटू are है, और तीसरा क्या है? ए इंटू आर स्क्वायर। इधर देखिए, तीसरा क्या है? ए इंटू आर स्क्वायर है, ठीक है ना। और एनवा क्या है? A, A R to the power N minus one. बात समझ में आ रही है?
एनएथ टर्म क्या है? ए आर पे पावर एन माइनस वन, ठीक है ना। यहाँ पे पहले टर्म को ए से डिनोट करते हैं, इसको फर्स्ट टर्म कहते हैं, और जो कॉमन रेशियो यानी कॉमन नंबर जिससे मल्टीप्लाई करके हर नेक्स्ट टर्म को हम प्राप्त करते हैं, प्रीवियस टर्म में मल्टीप्लाई करके हर नेक्स्ट टर्म को प्राप्त करने के लिए जो कॉमन नंबर मल्टीप्लाई करते हैं उसी को कॉमन रेशियो कहते हैं, ठीक है ना। उसको आर से डिनोट करते हैं, ठीक है ना। अगर इस प्रकार की कोई सीरीज है, अगर इस प्रकार की कोई सीरीज है तो उसके एन टर्म्स का सम क्या होगा? एस एन बराबर ए वन माइनस आर पे power n upon one minus r. बात समझ में आ रही ना? अगर कोई इस तरह की एन टर्म्स की सीरीज है, अगर इस तरह की कोई एन टर्म्स की सीरीज है तो एन टर्म्स का सम क्या होगा? ए वन माइनस आर पे power n upon one minus r. बात समझ में आ रही ना? ठीक है ना। अब देखिए, अगर आर वन से वन छोटा है यानी कॉमन रेशियो वन से छोटा है, तो कॉमन रेशियो अगर वन से छोटा है तो जैसे जैसे ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में हम आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे टर्म्स की वैल्यू कम होती जाएगी, कम होती जाएगी ना। अगर कॉमन रेशियो वन से छोटा है तो जैसे जैसे हम प्रोग्रेशन में आगे बढ़ेंगे तो हर टर्म की वैल्यू कम होती जाएगी और इनफाइनाइट, इनफाइनाइट टर्म्स पे पहुंचते पहुंचते वो वैल्यू जीरो हो जाएगी अगर कॉमन रेशियो वन से छोटा है। ये बात सबको समझ में आ गई? बोलो भाई, ये बात क्लियर है? तो अगर कॉमन रेशियो वन से छोटा है तो r tending to infinite zero, r tending to infinite will be zero. ये बात क्लियर है? जब इनफाइनाइट टर्म्स पे पहुंचेंगे तो क्या हो जाएगा? उसकी वैल्यू जीरो आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो ये देखिए, अगर एन टर्म्स का सम लेंगे तो आर टेंडिंग टू इनफाइनाइट क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा बेटा। बोलो भाई। तो अगर इनफाइनाइट टर्म्स का सम लेना है, अगर इनफाइनाइट टर्म्स का सम लेना है और कॉमन रेशियो आर से छोटा है तो इनफाइनाइट टर्म्स का सम क्या होगा? जीपी का a upon one minus r, a upon one minus r. ये बात पहले बता चुके हैं। आप लोग बहुत लंबी चौड़ी बात मत, मत सुनिए, बस इतना ही जानिए कि अगर जीपी है और कॉमन रेशियो वन से छोटा है तो इनफाइनाइट टर्म्स का जो सम होगा वो a upon one minus r होगा, यानी first term divide by one minus common ratio. बस इतनी ही बात आप ध्यान में रखिए। बात समझ में आ रही है ना? एकदम क्लियर है, एकदम स्पष्ट है। अब देखिए, एक छोटा सा इलिस्ट्रेशन है, इसी पे बेस्ड एक छोटा सा इलिस्ट्रेशन है। इस इलिस्ट्रेशन में एक सीरीज दिया है one two four eight so on up to two fifty six. एक छोटी सी सीरीज दिया है और कहा है कि इस सीरीज में one plus two plus four plus eight plus so on up to two fifty six की वैल्यू बताइए। ये क्वेश्चन आपको दे दिया है, ठीक है ना, ये क्वेश्चन आपको दे दिया है। तो देते ही इस क्वेश्चन को आप ये समझ गए कि ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है। ये कौन सा प्रोग्रेशन है? ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है। ज्योमेट्रिक है ना बेटा। अरे फर्स्ट टर्म यहाँ ए है और सेकेंड टर्म क्या है?
वन इंटू टू और थर्ड टर्म क्या है? थर्ड टर्म क्या है? वन इंटू टू स्क्वायर और फोर्थ टर्म क्या है? बोलिए वन इंटू टू क्यूब तो कॉमन रेशियो क्या हो गया? कॉमन रेशियो इस जीपी का क्या हो गया? टू। कॉमन रेशियो इस जीपी का टू हो गया, ठीक है ना? तो फ़र्स्ट टर्म भी इस जीपी का पता है और कॉमन रेशियो भी पता है, लेकिन इस केस में कॉमन रेशियो क्या है? वन से बड़ा है। कॉमन रेशियो क्या है? वन से बड़ा है। और इनफाइनाइट टर्म्स का सम भी नहीं निकालना है। हमको सम निकालना है केवल 256 256 तक, ठीक है ना? तो सबसे पहले हम ये निकाल लेंगे कि 256 कौन सा टर्म है? दो सौ छप्पन कौन सा टर्म है? First we will find out this. पहले हम क्या फाइंड करेंगे कि 256 कौन सा टर्म है? पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, छठा है, आठवां है, दसवां है। भाई, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा तो है नहीं। देख लेते हैं कौन सा टर्म है। तो जीपी के एनएथ टर्म का फॉर्मूला क्या होता है? 256 बराबर first term into common ratio पे पावर एन माइनस वन। ये एनएथ टर्म का वो होता है। ये होता है ना बेटा? ये होता है कि नहीं होता है? बोलो। अब 256 को 2 पे पावर कितना लिख सकते हैं? 2 पे पावर 8 लिख सकते हैं। तो चलिए इसको लिख दिया 2 पे पावर 8, तो 2 पे पावर 8 बराबर 2 पे पावर एन माइनस वन। अब इसको जब फर्दर देखेंगे तो 8 बराबर n minus one, this implies that number of turns in this GP is 9. Number of turns, number of terms, number of turns in this GP is 9. तो अब देखिए इस जीपी के 9 टर्म्स का सम निकालना है। <coughs> ये क्वेश्चन क्या कह रहा है? इस जीपी के 9 टर्म्स का सम निकालना है। तो 9 टर्म्स का आपको सम निकालना है तो फॉर्मूला पुट कर दीजिए। फॉर्मूला क्या बताए थे? क्या बताए थे? ए, हाँ, A whole bracket one minus R पे power n upon one minus R. ये जीपी के एन टर्म्स का क्या था? सम था। अभी तुरंत ही बताए हैं। तो अब इसमें वैल्यू पुट कर दीजिए। फर्स्ट टर्म क्या है? वन। फर्स्ट टर्म क्या है? वन। कॉमन रेशियो क्या है? टू। और टू पे पावर कितना है? Nine upon divided by one minus R. One minus R क्या हो जाएगा? Minus one. One minus two minus one हो जाएगा। अब बस इसी को सॉल्व कर लीजिए। हाँ, इसको इसको सॉल्व करेंगे तो ये माइनस माइनस नीचे ऊपर कैंसिल कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू पे पावर नाइन माइनस वन, ये आपका आंसर आ जाएगा। टू पे पावर नाइन माइनस वन। और टू पे पावर एट कितना आया था? टू फिफ्टी सिक्स। तो टू पे पावर नाइन कितना आएगा? टू फिफ्टी सिक्स का दुगना कर दीजिए, तो टू फिफ्टी सिक्स का दुगना हो जाएगा थ्री हंड्रेड ट्वेल्व। और sorry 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 two fifty six का दुगना होगा फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। और फाइव हंड्रेड ट्वेल्व में से वन माइनस कर दीजिए तो फाइव हंड्रेड इलेवन ये आपका आंसर आ जाएगा।
बात समझ में आ गई बेटा? एकदम क्लियर है? हाँ देखिए बेटा, मैंने आपसे मतलब इसको आप कहेंगे रिपीट कर रहे हैं, लेकिन ये रिपीट मुझे शुरू में करना पड़ेगा। एक सीधी सी बात जानिए, सब बच्चे इस क्लास में ठीक हैं, सब बच्चे जानते हैं बातों को, जीरो लेवल पे कोई नहीं है, सब अच्छे स्कूलों के हैं, ठीक है ना। लेकिन इधर देखिए, ध्यान से देखिए, लेकिन अगर कोई जीरो भी जानता हो, फिजिक्स की स्पेलिंग भी ना जानता हो, फिजिक्स की स्पेलिंग भी ना जानता हो, तो मैं उस बच्चे को भी पढ़ा रहा हूँ। शुरुआत से चल रहा हूँ, हर सवाल लगा रहा हूँ। अब से भी बच्चा सीखना चाहे तो सीख सकता है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? हंसी आ रही है ना? हाँ, कितनी आसान आसान बात है इस पर, इसलिए हंसी आ रही है। ये इजी इजी बात है, कितनी इजी इजी बात है। हम हमको सीधे बड़े बड़े सवाल लगाइए, अच्छे अच्छे वो करिए, अरे उस पर भी जाएंगे। एक बार थोड़ा दो तीन टॉपिक तक आपका बेस बना दें, उसके बाद फिर हम बहुत कुछ करेंगे, ठीक है ना। अच्छा, अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट चीज़ आपके सामने जो आ रही है स्क्रीन पे, उसको गौर से देखिए। Find this one plus one by two plus one by four plus one by eight up to infinite. इसकी वैल्यू बतानी है, इसकी वैल्यू बतानी है। तो आप लोग पहले हमको बताइए सब लोग, ये एपी है कि जीपी है? जीपी है। इसका कॉमन रेशियो क्या है? कॉमन रेशियो वन से बड़ा है कि छोटा है? तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा? A upon one minus R. ऐसे ही बोलिए खटाखट। तो फॉर्मूला लगेगा A upon one minus R. तो one by one minus one by two क्या हो जाएगा? वन बाई टू, टू ऊपर चला जाएगा। ये आंसर आ जाएगा आपका, आ जाएगा। और फटाफट, भले आसान है, बहुत बड़े सिंपल है, लेकिन हर चीज में इन्वॉल्व होइए और देखते ही तैयार कर लीजिए। ये आदत डालेंगे आसान आसान बातों से तो कठिन बातों पे ले जाएंगे। देखिए इधर देखिए, एक लड़का था, वो एक छोटे से बछिया को उठा के नीचे से ऊपर रखता था सीढ़ी पे, ठीक है ना, जो छोटी थी तब से रखता था। और शुरू में तो बछिया थी छोटी सी, तुरंत ही पैदा हुई थी, उठा के बीस सीढ़ी पार ले आके रखता था। बाद में जब वो गाय बन गई तो भी उठा के रखने लगा। कैसे? धीरे धीरे करते करते वो कब वो वो बढ़ता गया, उसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ती गई। ऐसा ही आप लोग के साथ भी होगा। तो अभी अभी आसान आसान चीज़ चल रही है, मुन्नी मुन्नी बात चल रही है, बड़ा मजा आ रहा है, सिंपल सिंपल। और धीरे धीरे जो कब कॉम्प्लेक्स आपको समझ में आने लगेगा, आप खुद ही आने लगेगा, ठीक है ना। पहले ए बी सी बताया जाता है, A for apple, B for boy, C for cat. फिर वर्ड बनाना बनाना सिखाया जाता है, फिर सेंटेंस, फिर फ्रेज, ठीक है ना, और फिर आप किताब लिखने लगते हैं।
ठीक है ना? फिर आप बुक्स लिखने लगते हैं। तो चलिए आसान आसान बातों के साथ चलेंगे। नेक्स्ट देखिए, ये क्या है? जीपी है। इसका कॉमन रेशियो क्या है? कॉमन रेशियो वन से बड़ा है कि छोटा है? तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा? हाँ इसे बताइए, फिर इसका आंसर हो जाएगा टू। क्वेश्चन रिपीट हो गया क्या?
यस
अरे वही क्वेश्चन फिर से कैसे आ गया?
क्योंकि सर वो सेकंड वाला क्वेश्चन आया ना।
अच्छा चलिए कोई बात नहीं। अब नेक्स्ट चीज देखिए, ये क्या है? एफ नेट बराबर this, G M M by R square, G M M by one by two R square, so on up to infinite. ये कौन सा, कौन सा लॉ है जरा बताइए तो? Newton's law of gravitation. Newton's law of gravitation क्या कहता है कि अगर दो मासेस एम और एम, दो मासेस कैपिटल एम और स्मॉल एम अगर आर डिस्टेंस अपार्ट हैं तो फोर्स लगेगा capital G M M by R square. This is Newton's law of gravitation. बात समझ में आ रही ना? अब इस केस में नेट फोर्स निकालना है, नेट फोर्स निकालना है तो क्या है कि जी एम एम क्या है? कांस्टेंट है, कांस्टेंट है, और आर स्क्वायर भी क्या है? कांस्टेंट है, आर स्क्वायर भी कांस्टेंट है। तो हम कुछ नहीं करेंगे, इसमें G M M by R square बाहर ले लेंगे तो ब्रैकेट में क्या बचेगा? One plus one by two plus one by four plus so on up to infinite हो जाएगा। हाँ हाँ ठीक है। तो ये, ये भी, ये भी इसकी तरह से क्या हो जाएगा? एक जीपी हो जाएगा, जीपी हो जाएगा और इस, इसका भी इस ये भी क्या हो जाएगा? इसकी तरह से एक जीपी हो जाएगा और इसका भी नेट आंसर क्या आ जाएगा? टू। तो टू आ जाएगा, तो यहां पुट कर देंगे, आंसर हो जाएगा two G capital M small M by R square. ये आपका आंसर आ जाएगा। बात समझ में आई बेटा? अब ये लगा रही है, अरे चश्मा मजबूरी में आदमी लगाता है, फैशन में थोड़ा लगाता है। आ-, आँख में, आँख मेरी ठीक होती तो हम चश्मा लगाते नहीं लगाते। आंखों में प्रॉब्लम है तो लगा रहे हैं। ये अपने आप को लकी समझिए कि आपको चश्मा नहीं लगाना पड़ रहा है। हाँ, लकी समझिए कि नहीं लगाना पड़ रहा है। और बहुत लोग ऐसे होते हैं, बहुत ये, ये मत सोचिए कि बहुत ज़्यादा पढ़ने से चश्मा लगता है, कोई डिफेक्ट हो जाता है तो लग जाता है। हाँ हाँ, हाई, जो भी है दोनों भी हो सकता है। तो हाँ, नहीं कैटरेक्ट तो ज़्यादा एज पे होता है ज़्यादा। हाँ हाँ, तो देखिए अब नेक्स्ट शीट देखिए, नेक्स्ट शीट देखो बेटा, ए अब नेक्स्ट शीट देखो और खूब मजा ले लेके पढ़ो, खूब आनंद ले लेके पढ़ो। सुनो, टेंशन लेके नहीं पढ़ो। ये मत सोचो कि जो लोग बहुत टेंशन लेते हैं, बहुत सीरियस होते हैं, तैयारी करने जा रहे हैं आईटी की, मेडिकल की, इरोडोव रखी है, रेसनिक रखी है, ये वो ऐसे कर देंगे, वो नहीं, वो नहीं सेलेक्ट होते हैं। तुम जितने इंटरव्यू देखो टॉपर्स किया उसके हंसते हुए ही मिलेंगे।
वो हंसते हुए मिलेंगे। बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा गंभीर होइएगा तो याद भी नहीं कर पाइएगा, इन्फॉर्मेशन याद भी नहीं होगी, रिकॉल भी नहीं कर पाइएगा। इधर देखिए, प्रसन्नता का जो है रिकॉल से बहुत बहुत बढ़िया संबंध है। अगर आप प्रसन्न रहते हैं, तनाव तनाव में नहीं रहते हैं, तो आपकी मेमोरी बहुत अच्छी रहेगी। इसको आप जान लीजिए, पढ़ने में मन भी लगेगा। अब प्रसन्नता का मतलब ये नहीं है कि किताब लेके बैठे तो लगे नाचने की हम प्रसन्न हैं, हम नाच नाच के पढ़ेंगे। अरे पढ़ते समय थोड़ा सा हल्का सा गंभीर रहिए, बातों का मतलब थोड़ा सा इंटरटेन करते रहिए अपने आप को, वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। हाँ, बहुत गंभीर नहीं होना है। अच्छा, अब नेक्स्ट बात देखिए, अब मैं आप लोग को ज्योमेट्री बताने जा रहा हूं। तो ज्योमेट्री की सारी बात आप लोग पहले से जानते हैं, ज्योमेट्री की सारी बात आप पहले से जानते हैं, कुछ भी इसमें नया नहीं है। आप लोग क्लास नाइन टेंथ में खूब बढ़िया से पढ़े हैं, वही एक बार मैं रिवाइज कर रहा हूँ। कुछ फॉर्मूलेज मैं बता चुका बता चुका हूँ। ज्योमेट्री के फॉर्मूले देखिए, area of a square, side square, खतरनाक, बहुत डेंजरस था ना, टफ कॉन्सेप्ट था ना, दिमाग हिला दिया ना। Area of a square is equal to side square, ये क्लास सिक्स सेवन से पढ़ रहे हैं आप, लेकिन अभी रिवाइज करना है उसको, अभी रिवाइज करना है। अब देखिए, area of a rectangle is equal to length into breadth, बात है ना, जबरदस्त जबरदस्त इसमें है ना, एकदम भेजा हिला दे रहा है ना। अब नेक्स्ट देखिए, area of a triangle is equal to half base into height. बस दस्तूर पूरा कर रहे हैं कि कोई कोई चीज छूटे ना, कोई चीज हम छोड़े ना, जो सिलेबस में है सब देखिए। Area of a triangle is equal to half base into height, ठीक। अब नेक्स्ट देखिए, area of a trapezoid is equal to half distance between parallel sides into sum of parallel sides. Trapezium क्या होता है? ट्रेपीजियम क्या होता है? दो पैरेलल साइड्स होती हैं, ऐसे होता है। ये ट्रेपीजियम है, ये ट्रेपीजियम है, दो साइड्स पैरेलल होती हैं, एक क्वाड्रिलेटरल होता है, ये ट्रेपीजियम है। ये आप पढ़ चुके हैं, देखिए गौर से देखिए, इधर देखिए। अब इसका इसकी इसकी जो एरिया होगी वो क्या होगी? Half sum of parallel sides. अगर ये ए है और बी है और इनके बीच का डिस्टेंस एच है, इनके बीच का पैरेलल साइड्स के बीच का डिस्टेंस एच है, तो एरिया ऑफ ए ट्रेपिजॉइड क्या होगा? Half distance between parallel sides, यानी एच, हाफ एच और सम ऑफ पैरेलल साइड्स यानी ए प्लस बी। ये एरिया ऑफ अ ट्रेपिजॉइड होगा, ठीक है ना। ये सब क्लास एट्थ नाइन टेंथ में पढ़ाते हैं, बहुत खतरनाक खतरनाक सवाल भी लगाते हैं, लेकिन यहाँ आपको बस ये काम भर की बात जान जान लेनी है, ठीक है ना। या यहाँ आपको काम भर की बात जान लेनी है। पीछे से क्या हो रहा है, पीछे से क्या हो रहा है, रोडोब लगा रहे होगा। अरे भले इसको आता है, क्लास तो एंजॉय करो। नोट कर रहे हो, नोट नोट तो है ही है तुम्हारे स्लाइड में।
सर इसमें ये हमारे मॉड्यूल में
मॉड इसमें
मतलब
अरे तुम्हारे, तुम्हारे उस पे तो है ना, ये सब तो परमानेंट रिकॉर्ड है, तुम्हारा रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड। इधर देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखिए, area enclosed by a circle is equal to pi R square. खतरनाक था ना, बहुत डेंजरस था ना। अब नेक्स्ट देखो, surface area of a sphere is equal to four pi R square. अगर कोई स्फीयर है तो उसकी सरफेस एरिया क्या होगी? फोर पाई आर स्क्वायर। मतलब उसके सरफेस की जो एरिया होगी, जो सरफेस की एरिया होगी वो क्या होगी? फोर पाई आर स्क्वायर. कोई स्फीयर है तो उसके सरफेस की एरिया क्या होगी? फोर पाई आर स्क्वायर. बात क्लियर है? अब नेक्स्ट देखो, area of a parallelogram is equal to base into height. Parallelogram क्या होता है? Two opposite sides are parallel to each other, यही पैरेललोग्राम है। Pair of opposite sides are parallel to each other. A quadrilateral, quadrilateral मतलब a figure with four sides. हाँ, अ क्वाड्रिलेटरल मतलब a figure bounded by four sides whose opposite sides are equal and parallel are is called as a, is called as a parallelogram. तो पैरेललोग्राम की जो एरिया होती है क्या होती है बेटा, गौर से देखो, बेस इनटू हाइट। बेस ये हो गया, कोई भी बेस ले लीजिए, और फिर अपोजिट साइड से उसकी दूरी, बेस इनटू हाइट। बात समझ में आ रही है बेटा, क्लियर है? अच्छा, अब नेक्स्ट चीज देखिए, area of a curved surface of a cylinder. एक सिलेंडर है, उसके कर्व्ड सरफेस की एरिया। तो सिलेंडर कैसे होता है? ऐसे होता है, ऐसे होता है। वही सिलेंडर नहीं जिसमें खाना बनता है, वही सिलेंडर नहीं जिसमें खाना बनता है। सिलेंडर एक, एक तरह का शेप होता है, एक रेगुलर फिगर है, एक रेगुलर फिगर है सिलेंडर, ठीक है ना। जैसे ये भी एक छोटे से सिलेंडर के रूप में ही है, ये भी पेन भी एक छोटे से सिलेंडर के रूप में हुआ है, ठीक है ना। तो अब देखिए, अगर कोई सिलेंडर है तो उसके कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होगा? टू पाई आर एल, जहां आर क्या है? उस सिलेंडर के सर्कुलर बेस का रेडियस, और एल क्या है? उस सिलेंडर की लेंथ। भाई सिलेंडर की एक लेंथ होगी और सर्कुलर बेस का एक रेडियस होगा। जैसे मान लीजिए ये भी एक सिलेंडर है, इका है, एक सिलेंडर है, अरे सब तमाम सिलेंडर हैं। अब जैसे मान लो इसको, अब ठीक है छोड़ दीजिए, कोई भी देखिए थोड़ा इस पे ध्यान दिए, तेरी चलिए। देखिए ये भी एक सिलेंडर है, तो सर्कुलर बेस है। अगर ये राइट सर्कुलर सिलेंडर है तो पूरा पूरा ऐसे ऐसे सर्कुलर बेस है, ऐसे ऐसे है, ठीक है ना। तो इसकी कर्व्ड सरफेस एरिया, यानी ये जो कर्व्ड सरफेस है, ये ये एरिया नहीं, ये एरिया नहीं, ये सर्कुलर बेस की एरिया है, ये पाई आर स्क्वायर होगी। सर्कुलर बेस की एरिया पाई आर स्क्वायर होगी, और ये कर्व्ड सरफेस एरिया है, ये कर्व्ड सरफेस एरिया है, ये होगी two pi R into L. तो आर क्या है? इस सर्कुलर बेस का रेडियस, और एल क्या है? इस सिलेंडर की लेंथ। बात समझ में आ गई ना? हर बात क्लियर है? बोलो बेटा। हाँ, पहले से भी क्लियर होगी, लेकिन फिर भी इसके साथ इन्वॉल्व होते हुए चलिए। हम छोड़ें, साइकोलॉजिकली रहेगा कि हमने छोड़ा कुछ भी नहीं। अच्छा, अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए कि एरिया ऑफ अ इलिप्स, अगर कोई इलिप्स है, इलिप्स है, इलिप्स मैंने कल ही बताया था,
मैंने सर से पूछा है।
हाँ हाँ ठीक है, ध्यान से देखिए, इलिप्स मैंने कल बताया था आप लोग को। देखिए देखिए ऐसे नहीं करिए, थोड़ा सा पढ़ाई को कोऑपरेट करते हुए थोड़ा सा एंजॉय कर सकते हैं। प्राइम एम हमारा लर्निंग है, लेकिन लर्निंग के लिए रिलैक्स होना ज़रूरी है, तो उतना रिलैक्स आप अपने आप को कर सकते हैं। अब ये नहीं कि आपका प्राइम एम इंजॉयमेंट हो जाए तो लर्निंग फिर सब्सिडरी हो जाएगी, है ना। प्राइम एम आपका लर्निंग है, लेकिन लर्निंग कब बेहतर होगी? लर्निंग कब बेहतर होगी? जब आप एक प्लीजेंट स्टेट ऑफ माइंड में रहेंगे, जब आप एक हैप्पी स्टेट ऑफ माइंड में रहेंगे, तो आप अपने आप को हैप्पी कर सकते हैं। लेकिन हैप्पी ही करना, मतलब हैप्पी करना प्राइम प्राइम ऑब्जेक्टिव नहीं होना चाहिए, प्राइम ऑब्जेक्टिव लर्निंग होना चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, अब आप देखिए नेक्स्ट मैं क्या बता रहा हूँ, area of ellipse is pi A B. तो गौर से देखिए, कल मैंने आपको बताया था कि इलिप्स इस तरह का फिगर होता है। कैसा फिगर होता है? ऐसा फिगर होता है। इसमें एक, एक एक मेजर एक्सिस होता है, एक माइनर एक्सिस होता है, और मेजर एक्सिस का आधा क्या होता है? सेमी मेजर एक्सिस, और माइनर एक्सिस का आधा सेमी माइनर एक्सिस। तो सेमी मेजर एक्सिस को बाई कन्वेंशन ए से रिप्रेजेंट करते हैं और सेमी माइनर एक्सिस को बाई कन्वेंशन बी से रिप्रेजेंट करते हैं, बताया था मैंने। और अगर ए बराबर बी हो जाएगा तो यही इलिप्स सर्किल हो जाएगा, मैंने बताया था। सर्किल की एरिया होती है पाई आर स्क्वायर और इलिप्स की एरिया होती है pi semi major axis into semi minor axis. अब कहीं एरिया निकालना होगा तो फट से निकाल लीजिएगा, बात समझ में आ रही ना, ठीक है ना। अच्छा, अब नेक्स्ट देखिए, surface area of a cube six into side square. Cube क्या होता है? क्यूब क्या होता है बताइए?
हाँ क्यूब क्या होता है? एक क्यूबाइड का स्पेशल केस। क्यूबाइड क्या होता है? एक थ्री डायमेंशनल फिगर होता है, इसमें लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों होता है। ऐसे ये ये कमरा जो है एक क्यूबाइडल शेप का है, एक क्यूबाइड के शेप का है। इसकी लेंथ भी है, इसकी ऐसे लेंथ भी है इस कमरे की, इसकी ऐसे ब्रेथ भी है और इसकी ऐसे हाइट भी है। ये क्यूबाइडल शेप का ये कमरा है, क्यूबाइड है। बात समझ में आ रही है ना? लेंथ भी है, ब्रेथ भी है, हाइट भी है। लेकिन अगर लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों बराबर हो जाए तो क्यूब हो जाएगा। Cube is a special case of cuboid, cube is a special case of. अब इस क्यू, इस क्यूब का सरफेस एरिया निकालना है। देखिए ध्यान से देखिए, एक बात को समझिए, हर टर्म्स को समझिए, पहले पहले से जानते हैं लेकिन एक बार फिर से देखिए। तो अब देखिए इस इस क्यूब का अगर सरफेस एरिया निकालना है तो सरफेस एरिया क्या होगा बेटा? इसकी सरफेस एरिया, इस वॉल की सरफेस एरिया, सामने वाली वॉल की सरफेस एरिया, ऊपर वाले वॉल की सरफेस एरिया, नीचे वाले फ्लोर की सरफेस एरिया और इसकी सरफेस एरिया, ठीक है ना, और पीछे वाले, पीछे वाले के सरफेस एरिया। अगर ये बोर्ड हटा के देखिए इसकी, है ना, ये सरफेस एरिया। अब देखिए हर सरफेस एरिया क्या होगी, जब क्यूब हो जाएगा तो लेंथ ब्रेथ हाइट बराबर है तो सभी स्क्वायर हो जाएंगे, और स्क्वायर का साइड क्या है, ए, तो इसका A square, A square plus A square, two A square plus three A square plus four A square plus five A square और प्लस सिक्स ए स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स ए स्क्वायर। बात समझ में आ गई? एकदम स्पष्ट है बेटा, एकदम साफ है, आसान आसान सी बात है, इजी इजी। क्यों? हाँ हाँ, बहुत अभी सिंपल सिंपल चल रहा है। अब देखिए total surface area of a cone is equal to pi r square plus pi r l. तो कोन, कोन समझ लीजिए, कोन कैसे होता है, देखिए कोन कैसे होता है, कोन ऐसे होता है, देखिए गौर से दिखा रहे हैं आपको, मैं यहां दिखा रहा हूं कोन कैसा होता है। देखो बेटा कोन कैसा होता है, देखिए गौर से देखिए, ये इस तरह से कोन होता है, इस तरह से कोन होता है ना, देखो ध्यान से देखो, ऐसे कोन होता है। <clears throat> कोन होता है, अरे टोपी वोपी भी कोन शेप की बनती है देखें, और वो जो रास्ते भी आते हैं भूज वूज के देता है चना वना मूंगफली वूंगफली, वो हाँ ऐस कोन देखे हैं, कोन क्लियर है, तो कोन यही है।
आइसक्रीम भी तो कौन सी
अब कोन यही है, अब इसकी टोटल सरफेस एरिया पूछ रहा है, तो टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, कोन अगर मान लीजिए इस प्रकार, देखिए इधर ध्यान से देखिए, अगर कोन इस प्रकार से है, कोन इस प्रकार से है, टोटल सरफेस एरिया क्या होगी, पहले तो कर्व्ड सरफेस एरिया और plus surface area of the circular base, ठीक है ना। तो कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होती है, पाई आर एल, और surface area of circular base क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. तो this will be the total surface area of a cone, ठीक है ना। ये बात तो सब लोग समझ गए कि रेडियस क्या होगा, इस सर्कुलर बेस का रेडियस। बीच में बात कोई नहीं करेगा भाई, एक ही दो लोग कर रहे हैं लेकिन उससे नॉइस बात नहीं करिए।
सवाल लगा रहे हैं तो आराम से लगाइए, धीरे धीरे लगाइए, एकदम इशारे से लगाइए, मरमरिंग नहीं होनी चाहिए। देखिए ये आपका आर तो आप समझ गए, आर ये होता है, आर ये है, ठीक है ना। अब pi R R, pi R L मतलब इस स्लांट सरफेस एरिया का, इस स्लांट एरिया का सरफेस एरिया, ठीक है ना। तो वो पाई आर एल होता है, जहां एल क्या है, स्लांट हाइट है, और स्लांट हाइट बराबर एल बराबर कितना होता है, under root of R square plus H square, ये सब आपको पता है। जहां एच क्या है, हाइट ऑफ द कोन, और स्लांट हाइट एल क्या हो जाएगा, under root R square plus L square. तो पाई आर एल क्या होगा, curved surface area of the cone, और पाई आर स्क्वायर क्या होगा, surface area of the circular base. Clear है बेटा, एकदम साफ है, कोई बट नहीं है। तो देखो यही यहां पे दिया है, where L is equal to L is called as pi R L is called as lateral area, ये लेटरल एरिया है, और जहां एल की वैल्यू क्या है, under root R square plus H square, यही ना बताए हैं, ठीक है ना। तो ये दस्तूर है, दस्तूर एक बार पूरा कर दिया जाए, ऐसा ना लगे कि कोई भी बात छोड़ी गई है। जो आपका MATHEMATICAL TOOLS में कंप्लीट बातें वो देख लिए, भले आप जानते हो, इसके बाद तो आप हर बात नहीं मिलेगी ना आपको, वेक्टर से हर बात आपको नहीं मिलेगी, वेक्टर से पुराना कुछ भी नहीं मिलेगा, ठीक है ना, सब आपको नई नई बातें मिलेंगी। तो वो तो सब सीखना ही सीखना है, लेकिन ये पुराना भी एक बार देख लीजिए। अच्छा, अब नेक्स्ट चीज देखिए, ऐसे ऐसे के बाद ऐसे, अब आप देखिए मजे से, formula for determination of volume, volume को निकालने का फॉर्मूला। तो अभी तक तो सरफेस एरिया चल रहा था, अब वॉल्यूम देखिए। तो ये सारी चीज़ें आपको पहले से पता है, मैंने बताया भी है और पहले से भी आप जानते थे, तो इसमें भी एक बार देख लिया जाए। तो वॉल्यूम ऑफ रेक्टेंगुलर स्लैब क्या हो जाएगा, length into breadth into height. एक रेक्टेंगुलर स्लैब है तो उसका वॉल्यूम क्या होगा, length into breadth into height. बात समझ में आ गई ना, ये सबको पता है, एकदम क्लियर है। अब देखिए volume of a cube is equal to side cube, volume of a cube is equal to side cube. Rectangular slab किस फॉर्म का होगा, क्यूबाइड के फॉर्म का होगा। रेक्टेंगुलर स्लैब किस फॉर्म का होगा, क्यूबाइड का, यानी लेंथ ब्रेथ और हाइट तीनों होगी, लेकिन तीनों सेम नहीं होगी। लेकिन अगर तीनों सेम हो जाती है तो स्पेशल केस ऑफ क्यूबाइड आपका क्यूब बन जाएगा। तो उसकी, उसका वॉल्यूम क्या होगा, ए क्यूब। बात समझ में आ रही है ना, वहां लेंथ ब्रेथ इंटू हाइट थी और यहाँ ए क्यूब हो जाएगा। अब नेक्स्ट चीज देखिए आप, volume of a sphere four by three pi R cube, four by three pi R cube क्या होगा, four by three pi R cube. इस समय तो हंसी आ रही है सुन के, लेकिन जब शुरू शुरू में पहली बार देखे थे तो उसको रट रहे थे, four by three pi R cube, भूल ना जाए भूल ना जाए। अभी तो लग रहा है सिंपल है। अच्छा, अब ऐसे ही सब कुछ है, जो चीज़ नहीं किया है वो कठिन है, जो चीज़ कर लिया है वो आसान है।
हाँ बता रहे हैं, ठीक है ना? ये एल है ना, एल लेंथ है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर बता रहे हैं, volume of cylinder pi r square into L, pi r square into L, जहां आर क्या है, उसके सर्कुलर बेस का रेडियस। Are क्या है, ऐसे सिलेंडर मान लीजिए, मान लीजिए कि यहाँ पे पतला नहीं है, इसी तरीके से मोटा थ्रू आउट है, और राइट सर्कुलर सिलेंडर एज्यूम कर लीजिए इसको इस तरीके से, तो ये सर्कुलर बेस का रेडियस क्या है, आर। इसका वॉल्यूम क्या होगा, pi r square into L, pi r square into length, ये हो जाएगा इसका वॉल्यूम। बात समझ में आ गई, क्लियर है बेटा? अच्छा, अब नेक्स्ट बात देखिए, volume of a cone is one by three pi r square h, ठीक है ना। वॉल्यूम ऑफ अ कोन क्या है, one by three pi r square h. R क्या है, सर्कुलर बेस का रेडियस, और एच क्या है, हाइट ऑफ द कोन। बात समझ में आ रही ना, एकदम क्लियर है। अब ये मत कोई पूछेगा कि कैसे आएगा, प्रूफ करके दिखाइए कैसे आया d y by d x, वो आप मत जानिए, आप बस ये अंतिम बात जानिए, सवालों में जहां आपको जरूरत पड़ेगी वहां आप अप्लाई कर दीजिएगा और आंसर निकाल लीजिएगा। बात समझ में आ गई ना। अब देखिए, pi is equal to twenty two by seven is equal to three point four one four, खतरनाक बात है, जबरदस्त है। पाई की वैल्यू कितनी होती है, थ्री पॉइंट वन फोर, सबको पता है, पता है ना। हाँ, उसके बाद देखिए वन बाई पाई अगर किसी क्वेश्चन में आ गया तो उसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो पॉइंट थ्री होती है। वन बाई पाई अगर किसी क्वेश्चन में आ गया तो उसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली ज़ीरो पॉइंट थ्री होती है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ मिसप्रिंट हो गया है, इसको लिखना चाहिए पाई स्क्वायर, ये पाई आर स्क्वायर लिखा है, इसकी जगह होना चाहिए पाई स्क्वायर। तो अगर किसी न्यूमेरिकल को सॉल्व करते समय पाई स्क्वायर आ गया, इधर देखिए, तो पाई स्क्वायर की करीब करीब वैल्यू इतनी होती है, तो इतना, इतनी वैल्यू पुट करेंगे तो न्यूमेरिकल में और कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ेगी, तो अप्रॉक्सीमेटली टेन आप पुट कर सकते हैं। अगर पाई स्क्वायर कहीं पे आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करते हुए आया तो पाई स्क्वायर होता है nine point eight, nine point eight seven seven six, करीब करीब इतना होता है। इसको अप्रॉक्सीमेटली आप टेन कह सकते हैं, न्यूमेरिकल में आप पुट कर दीजिएगा टेन। अगर पाई स्क्वायर कहीं सॉल्व करते समय आया तो न्यूमेरिकल में आप पुट कर दीजिएगा टेन। आप लोग कहेंगे हाई I T medical पढ़ाने क्लास चल रही है कि क्लास एट नाइन चल रहा है। बस आज आखिरी दिन है, कल से आपको, अ, सारी वो सारी बातें आने लगेंगी, ठीक है ना। सब बातें नई रहेंगी और सवाल भी अच्छे रहेंगे। अच्छा, अब देखिए नेक्स्ट चीज देखिए कि calculate the area enclosed by shown ellipse. ये इलिप्स दिखा रहा है और कह रहा है इस इलिप्स की एरिया क्या होगी, कौन बताएगा बेटा? ये थोड़ा सा ब्लर्ड है, साफ नहीं दिख रहा है। यहां पे है टू और यहां पे है सिक्स और यहां पे है यहाँ पे है टू, ये है टू और ये है फोर। बताइए, थोड़ा सा ब्लड फिगर है, इस इलिप्स की एरिया बताइए। हैं कैसे बेटा? हैं? तो आपको मैंने फॉर्मूला बताया था, एरिया ऑफ इलिप्स होता है pi into A B, A B. तो पाई, ये, ये गाना चल रहा है क्या? प्रेयर है, प्रेयर व्रेयर सब हो रही है। तो देखिए ये आपका क्या है बेटा, ये क्या है, ये चीज जो आपका है, ये चीज कितना है, ये टू है, ये फोर है, तो वन हो गया। तो semi, semi major, semi minor axis one हो गया। और सेमी मेजर एक्सिस ये टू है, ये सिक्स है, तो सेमी, अ, क्या कहते हैं, अ, मेजर एक्सिस क्या हो गया, टू हो गया, टू हो गया ना बेटा, बोलो। तो यहाँ पुट कर देंगे तो टू पाई हो गया, और टू पाई की वैल्यू जब आप पुट कर देंगे तो two into three point one four, तो सिक्स पॉइंट टू एट आ जाएगा। बात समझ में आ रही है बेटा? क्लियर है? बोलो भाई, एकदम स्पष्ट है, एकदम दिमाग में साफ है कि इलिप्स का एरिया पाई ए बी होता है, जहाँ सब टर्म्स का मतलब पता है, पता है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े ऐसे, आगे बढ़े ऐसे। कह रहा है calculate the volume of the given disc. एक डिस्क दी हुई है, एक डिस्क है, थोड़ा फिगर ब्लड बना है, फिगर थोड़ा ब्लड इस पे आ गया है। एक डिस्क है जिसका रेडियस वन मीटर है, एक डिस्क है जिसका रेडियस वन मीटर है और जिसकी मोटाई वन मिलीमीटर है। एक डिस्क है जिसका रेडियस वन मीटर है और जिसकी मो-, मोटाई वन मिलीमीटर है, तो इस डिस्क का वॉल्यूम पूछ रहा है। Calculate the volume of the disc. कैसे निकालेंगे? पाई आर स्क्वायर एच। बस सिलेंडर, सिलेंडर ऐसा हो जाएगा। क्यों नहीं पाई होगा?
मीटर है वहाँ वन मिलीमीटर है।
अरे क्यों नहीं होगा भाई? सॉरी सर, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, क्यों नहीं होगा?
रेडियस वन मीटर है।
हम्म,
तो दोनों का यूनिट अलग अलग है तो पहले कन्वर्ट करेंगे ना।
हाँ तो कन्वर्ट तो करेंगे ही, लेकिन फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर है,
हाँ फॉर्मूला पाई मीटर है आंसर पाई होगा तो आंसर पाई नहीं।
आंसर पाई नहीं होगा, वो तो है ही। देखिए इ-, इसका, इसका देखिए ये होगा pi R square into T, pi R square into T. बात समझ में आ रही है? तो आर क्या है? वन, तो पाई इंटू वन स्क्वायर, और टी क्या है? वन मिलीमीटर, तो वन मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो कैसे होगा? Ten to the power minus three, और माइनस थ्री आप पुट कर देंगे और ये आपका आंसर आ जाएगा।
ये आपका आंसर आ जाएगा। इसकी यूनिट क्या होगी? मीटर क्यूब, मीटर क्यूब, इतना मीटर क्यूब आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा? Ten to the power minus three, ten to the power minus three pi metre cube, ये आपका आंसर आ जाएगा बेटा। समझ में आ रहा है ना बेटा? बोलिए, क्लियर है? क्लियर है। और सुनिए, इसके अलावा कुछ मत, कभी मत MATHEMATICAL TOOLS पढ़िएगा। ये मत सोचिएगा भाई टाइम लिमिटेड है ना, टाइम बचेगा तो अच्छे अच्छे सवाल लगाया जाएगा। और अब आपका MATHEMATICAL TOOL एकदम खलास है, एकदम फुल एंड फाइनल है, ठीक है ना। अब देखिए नेक्स्ट देखिए, अब वेक्टर्स पे आ गए। चलिए एक चीज खत्म, एक यूनिट आपकी खत्म, एक यूनिट आपकी क्या हो गई, एकदम फिनिश, खत्म मतलब कि तैयार, ठीक है ना। बिहार उहार में खत्म का मतलब बोलते हैं कि एकदम खत्म है, ये लड़का खत्म है, मतलब कोई ना मोटिवेशन है। अरे ये कैसे योगा कर रहे हैं क्या, कायदे से बैठिए, हम तो कहे कोई आसन लगाई है पैर ऐसे करके, गजब बैठी थी, इतनी छोटी सी कुर्सी पे ऐसे करके पैर भी रख लिए और उस पर करके ऐसे बैठ भी गए, गजब था। कैसे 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 उस पर एडजस्ट कर रही थी, मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ। <clears throat> खैर कोई बात नहीं, फ्लेक्सिबिलिटी है। तो देखिए गौर से देखो बेटा, गौर से देखिए, एक चैप्टर आपका फिनिश है, एक चैप्टर MATHEMATICAL TOOLS फिनिश है। अब आप क्वेश्चन क्वेश्चंस जितने डिस्कस किए गए हैं उतने ही जानिए। और अब से आप आइए वेक्टर्स पे। वेक्टर्स एक बार पढ़ा चुके हैं, हर बात समझा चुके हैं, ठीक है ना। और अब हम नोट्स स्लाइड्स के रूप में उसको आपको एक बार फिर से रिपीट कर देंगे। बात समझ में आ रही ना? स्लाइड्स के रूप में एक बार फिर से आपको रिपीट कर दे रहे हैं। और अब वेक्टर्स वो पोर्शन है जहाँ से सवाल आपके कंपटीशन में आते हैं, और कंपटीशन में सवाल आते ही नहीं हैं, वेक्टर्स का एप्लीकेशन कई चैप्टर्स में है, कई chapters, first year second year के कई चैप्टर्स में न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय अगर वेक्टर का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो आपको प्रॉब्लम आएगी। वेक्टर्स आपको आना चाहिए, है ना। अब आपकी कंपटीशन की PHYSICS शुरू हो रही है, जो हर बात आपके लिए नई होगी। अब नाइन टेंथ में आपने कुछ नहीं पढ़ा होगा भाई। न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन मान लीजिए थोड़ा सा नाइन टेंथ में पढ़ाता है तो इलेवेंथ में बहुत ज़्यादा पढ़ा देगा।
मतलब बीज तो पड़ गया है, छोटे छोटे आपको सीड्स पड़ चुके हैं मैग्नेटिज्म के भी, इलेक्ट्रिसिटी के भी, अब वो पेड़ के रूप में दिखेंगे आपको। उसमें बहुत से कॉन्सेप्ट दिखेंगे, बहुत सी बातें दिखेंगी, बहुत सी थ्योरीज दिखेंगी, है ना, और बहुत अच्छे अच्छे सवाल दिखेंगे। लेकिन सबका सीड आपके दिमाग में डाला जा चुका है नाइन टेंथ में ही, वही सीड अब बड़ा होगा। तो वेक्टर तो नाइन टेंथ में भी नहीं डाला गया था, तो वेक्टर से हम स्टार्ट कर रहे हैं। गौर से देखिए, हर बात मैं बता चुका हूँ, एक बार मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, गौर से देखिए। इसको थोड़ा सा मैं पहले अपने मन से वेक्टर एक बार पढ़ा दूं, यहाँ भी पढ़ाना है ना, आप मान के चलिए शुरुआत से कर रहे हैं, ठीक है ना। तो देखिए ऐसा है, पहले दो चार बात जानिए, दो चार बात जानिए। वेक्टर चैप्टर आप पढ़ने जा रहे हैं, कौन सा चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं? वेक्टर।
ये वीडियो पॉज करके न्यू टॉपिक है तो न्यू वीडियो स्टार्ट कर दीजिए।
अब चलने दीजिए, अब चलने दीजिए, क्या उसमें वो किया जाए, अरे ठीक, चलने दीजिए, बाद में देखते हैं क्रॉप अप करके। तो देखिए <clears throat> देखिए गौर से देखिए, वेक्टर से स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है ना। तो पहले एक बार पढ़ा देते हैं वेक्टर, फिर स्लाइड से वही सारी बात आपके सामने आ जाएगी। पहले एक बार पढ़ा देते हैं, फिर स्लाइड से ही वो सारी बातें आपके सामने आ जाएंगी। तो देखिए, PHYSICS में कुछ क्वांटिटीज होती हैं जिनको हम कहते हैं फिजिकल क्वांटिटीज। खूब ध्यान से देखिए बेटा, PHYSICS में कुछ क्वांटिटीज होती हैं जिनको हम कहते हैं फिजिकल क्वांटिटीज या भौतिक राशियां। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो भौतिक राशियों से घबराइएगा नहीं कि भौतिक राशियां, आप बहुत कुछ इसके बारे में जानते हैं पहले से, जैसे लेंथ, मास, एक्सेलरेशन, टाइम, ठीक है ना, वेलोसिटी, स्पीड, डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट, ये सब क्या है? Physical quantities. Force, these all, these all are what? Physical quantities. PHYSICS में कुछ क्वांटिटीज होती हैं जिनको फिजिकल क्वांटिटीज कहते हैं, भौतिक राशियां। ये बात सबको समझ में आ गई? पहली बात सबको समझ में आई? बोलो बेटा, समझ में आ गई? अब दूसरी बात, दूसरी बात यह है, इनमें कुछ फिजिकल क्वांटिटीज को स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज कहते हैं और कुछ को वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज कहते हैं। दूसरी बात, एक एक बात बात को तैयार रखिए। वेक्टर में कुल 10-15 बात आपको जानना है, हर चैप्टर में 10-15 बात जानना है और सारे सवाल उन्हीं बातों से लगेंगे, ठीक है ना। अब तीसरी बात, तीसरी बात, ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जिनको फुल्ली डिस्क्राइब करने के लिए केवल मैग्नीट्यूड ही पर्याप्त है, केवल परिमाण ही दे दें तो पर्याप्त है, तो ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज को हम स्केलर फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। बात समझ में आ गई? समझ में आ गई? अब जैसे मैं कह दूं इनका मास है टेन के जी, इनका मास है टेन के जी, अरे वेट ज़्यादा होगा, मास तो उतना ही ना होगा, टेन से भी कम होगा, ठीक है ना। तो मान लीजिए हम कहते हैं इनका मास है टेन के जी, तो कोई ये क्वेश्चन नहीं कहेगा टेन के जी ईस्ट में है कि वेस्ट में है कि नॉर्थ में है कि साउथ में। Ten K G itself is sufficient to describe his mass. Simply by giving magnitude we can describe his mass fully. Full description of his mass is given simply by giving the giving the magnitude of the mass. That's why mass is called as a scalar physical quantity. ठीक है ना? Any physical quantity which can be fully described by simply given giving its magnitude is called as scalar physical quantity, whereas the physical quantities which need which need magnitude and direction both for their full description is called as vector physical quantity. ये बात समझ में आई? बात समझ में आई? जैसे मान लीजिए अगर मैं बोल दूं ये 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से चल रहे हैं, तो जब तक हम ये ना बताएं कि किस डायरेक्शन में ये चल रहे हैं दस, 10 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से, तब तक हम ये नहीं पता कर सकते हैं कि वो किधर जा रहे हैं, ठीक है ना, किधर वो मूव कर रहे हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम कहते हैं कि हम 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं, तो 10 न्यूटन का फोर्स अगर हम ऐसे लगाएंगे तो पेन इधर जाएगी, ऐसे लगाएंगे तो पेन इधर जाएगी, और ऐसे लगाएंगे तो पेन इधर जाएगी, और नीचे से लगाएंगे तो पेन ऊपर जाएगी। बात समझ में आ रही ना? तो जब तक फोर्स का डायरेक्शन नहीं बताएंगे तब तक फोर्स को फुल्ली डिस्क्राइब नहीं कर सकते हैं। फोर्स को फुल्ली डिस्क्राइब करने के लिए मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों को बताना अपरिहार्य होगा। क्यों? क्योंकि फोर्स एक वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी है। ये बात क्लास नाइन टेंथ तक आप लोग जानते थे और बात सही भी थी। इधर देखो बेटा, मत करिए यार इस तरीके से, एक, एक ही बच्चा करता है लेकिन फिर अनकंफर्टेबल मैं हो जाता हूँ। नहीं करिए, एकदम फुल्ली इसमें डूब कर जो डेढ़ एक डेढ़ घंटे क्लास है इसमें से जो लेना है ले लीजिए और घर पे ही इतना ऐड कर दीजिए। आदत, आदत खराब होती है इससे। कोई भी काम इस समय इस पढ़ाई से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इतनी बात पहले आप तैयार करिए, इतनी इतनी बात रोज़ तैयार करिए, आप देखिए आपको कुछ दिन बाद आप कहें कि हम घर पे पढ़ते ही नहीं है सर, घर पे पहुंचते ही हम डेढ़ घंटा प-, पढ़ते हैं तो सवाल लगाते हैं, क्लास में ये सब क्लियर हो जाता है। और ये तो बहुत आसान बातें हैं, बहुत टिपिकल टिपिकल बातें आपकी क्लियर हो जाएंगी, बहुत टिपिकल टिपिकल बात। लेकिन हम इस आसान आसान बातों को छोड़ते जाएंगे ना तो वो टिपिकल बातें आपको बहुत, अ, आसानी से समझ, समझ नहीं आएंगी। तो एक एक बात को सुनिए, हर बात फ्रूटफुल है।
देखिए इधर देखिए, ध्यान से देखिए, ये बात आप क्लास नाइन टेन तक जानते थे और बात सही भी थी, लेकिन क्लास इलेवेंथ में आपको एक बात और जाननी है कि simply by giving, simply by knowing the magnitude and simply by having magnitude and direction a physical quantity can not be vector, ठीक है ना। For being a physical quantity to be vector, in addition to magnitude and direction it should also obey, it should also obey the parallelogram law of vector addition. बात समझ में आ रही ना? क्लास इलेवेंथ में आप एक बात जानेंगे कि फिजिकल क्वांटिटी के पास अगर केवल डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड है तो केवल इस, यही इतना पर्याप्त नहीं है उसको वेक्टर कहने के लिए। वेक्टर होने के लिए डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड के अलावा उसको parallelogram law of vector addition को भी फॉलो करना पड़ेगा। अगर वो parallelogram law of vector addition को फॉलो नहीं करता है तो डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड होने के बावजूद भी वो वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। बात समझ में आ रही है ना? अब parallelogram law of vector addition क्या है मैं अभी थोड़ी देर में बता दूंगा, इसी चैप्टर में। आज अगर टाइम नहीं हुआ तो कल बता दूंगा, ठीक है ना। अच्छा, अब आप देखिए, जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे बताएं, एक इलेक्ट्रिक करंट है, तो इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन भी है और क्या है, इलेक्ट्रिक करंट का क्या है, डायरेक्शन भी है और मैग्नीट्यूड भी है, है कि नहीं बेटा? इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन भी होता है और मैग्नीट्यूड भी होता है। मान लीजिए कि इन दो वायर से, इस वायर से तीन एम्पियर, इस वायर से चार एम्पियर करंट आ रहा है और दोनों मिलके यहाँ पे सात एम्पियर करंट जा रहा है, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रिक करंट को देख के आप कह सकते हैं कि इसका डायरेक्शन भी है, मैग्नीट्यूड भी है, है ना। लेकिन इसके बाद भी ये वेक्टर नहीं है, क्योंकि ये parallelogram law of vector addition को फॉलो नहीं करती, ये फॉलो करती, ये फॉलो करती है स्केलर एडिशन के सिद्धांत को। तीन एम्पियर और चार एम्पियर करंट भले डिफरेंट डायरेक्शन से आ रहा है, लेकिन यहाँ पे ये सात एम्पियर हो जाता है। यहाँ पे कितना हो जाता है, सात एम्पियर, जो तीन और चार का स्केलर सम है, वेक्टर सम नहीं है। ये parallelogram law of vector addition को फॉलो नहीं करता है, ठीक है ना। तो डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड होने के बावजूद अगर कोई physical quantity parallelogram law of vector addition को फॉलो नहीं करती है तो वो वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। ये नई बात आप जान लीजिए, एक एग्जाम्पल मैंने दे दिया। बात समझ में आ रही ना? अब आपकी मैं आ, क्या कहते हैं स्लाइड पे आता हूँ और देखता हूँ उसमें क्या क्या दिया हुआ है, उसमें क्या क्या दिया है स्लाइड से पढ़ा के तब मैं आगे जाता हूँ। देखिए ये आपका चैप्टर स्टार्ट हो रहा है वेक्टर्स। चैप्टर कौन सा स्टार्ट हो रहा है? वेक्टर्स। सबसे पहले स्केलर स्केलर क्वांटिटी के बारे में दिया है, तो हूबहू जैसे दिया है वैसे ही तैयार कर लीजिए। A physical quantity which can be described completely by giving its magnitude only and does not require a direction is known as a scalar physical quantity. यही बात ना समझाए हैं, यही बात ना बोले, बोलिए भाई।
बस वही है, ये आपका नोट्स है। इसके अलावा कुछ इसमें आप दिमाग मत लगाइएगा। इतनी बात भी आप हर चैप्टर की जान जाइए तो कम नहीं है। बहुत चैप्टर है भाई, 115 चैप्टर है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में सिर्फ फिजिक्स में। उसके बाद केमिस्ट्री में इतने हैं, उसके बाद मैथ्स और बायो में भी इतने हैं, तो आप कैसे कर पाएंगे इतना रिटर्न नोट्स हर चैप्टर का अगर पंद्रह पंद्रह पन्ने का आपकी जवान पे है तो इसके, इसके अलावा आप सिर्फ सवाल लगाइए, ठीक है ना। तो ये हो गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट बात दिया है, it obeys the ordinary rule of algebra. Ordinary rule of algebra को स्केलर फिजिकल क्वांटिटी ओबे करती है, यानी दो केजी मास और दो केजी मास जोड़ेंगे तो चार केजी मास बनेगा। इसमें डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं है। बात समझ में आ रही है ना। अब अगले बात देखिए, इसका एग्जाम्पल दिया है distance, mass, time, speed, density, volume, temperature, electric current etcetera. ये सारी क्या है? स्केलर फिजिकल क्वांटिटी, यानी इनको फुली डिस्क्राइब करने के लिए बस मैग्नीट्यूड ही दे देना पर्याप्त होता है। बात समझ में आ रही है ना, क्लियर है बेटा। अब अगली बात देखिए, वेक्टर फिजिकल क्वांटिटी। A physical quantity which requires magnitude and a particular direction to express it fully is called as a vector physical quantity. बात समझ में आ रही ना। अब इसका एग्जाम्पल है displacement, velocity, acceleration, force etcetera. ये सब मैं बता चुका हूं, बता चुका हूं, सब क्लियर है, ठीक है ना। देखिए अभी चार पांच लेक्चर हुए हैं, आप आदत ऐसी डालिए कि एक घ-, डेढ़ घंटा, एक घंटा पैंतालीस मिनट का जो लेक्चर हो उसकी हंड्रेड परसेंट बात क्लास में ही तैयार कर लीजिए। ये पॉसिबल है, लोग बच्चे करते हैं। अभी तो आसान आसान बात चल रही है, कठिन कठिन बात भी आप क्लास में ही तैयार कर लीजिए। और घर पे जो आ-, आप पढ़ने बैठिए, मैं तो पढ़ने का तरीका बता रहा हूँ, घर पे जो पढ़ने बैठिए तो आप अभी तो आप क्लास की बात रिवाइज करने में आधा घंटा समय लेंगे, लेंगे, लेकिन जब एक आध महीने बाद की स्टेज पे आएंगे, जरा देखिए, और आप ऑनेस्टली फॉलो करते रहेंगे बात को, तो एक आध महीने बाद आप पाँच मिनट का समय लेंगे, और फिर कुछ समय बाद आपका कॉन्फिडेंस ऐसा आ जाएगा कि आप कहेंगे बस क्लास में सुन लिया हो गया, घर पे देखना भी नहीं, घर पे मुझे केवल जो टाइम है उसमें कुछ सवालों की प्रैक्टिस करना है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट चीज देखिए, एक बात और, vector quantity must obey the rule of vector algebra. वही मैंने कहा कि अगर मस्ट ओबे मतलब इसको ओबे करना ही है। कौन सा रूल? वेक्टर अलजेब्रा का, parallelogram law of vector addition को। तो वेक्टर अलजेब्रा क्या होता है मैं आपको समझा दूं। स्केलर फिजिकल क्वांटिटी को ऐड करने के लिए जो रूल्स हैं वो क्या है, अ, हाँ स्केलर अलजेब्रा है। और वेक्टर फ़िज़िकल क्वांटिटी को ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई और डिवाइड करने के जो स्पेसिफिक रूल्स हैं, जिस तरह से स्केलर को ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई या डिवाइड किया जाता है, उस तरह से वेक्टर्स को नहीं किया जाता है। तो वेक्टर्स को ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई और डिवाइड करने के जो स्पेसिफिक रूल्स हैं, जो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में संभवतः बताऊँगा, वो सब वेक्टर अलजेब्रा का डोमेन है। These all are the domain of vector algebra. मतलब वेक्टर अलजेब्रा में ये आपको पढ़ना है, ठीक है बेटा, क्लियर है। अब नेक्स्ट देखिए <clears throat> वेक्टर, अब एक नई बात आपके सामने आई, एक नई बात आपके सामने आई, वेक्टर, वेक्टर की चर्चा हो गई। तो पहले तो आपको ये, इधर देखिए, पहले तो आपको ये जानना है कि वेक्टर महाशय दिखते कैसे हैं, कैसे दिखते हैं, देखना है ना। किताबों में दिख गए, किसी क्वेश्चन पेपर में दिख गए, कहीं और दिख गए, तो कैसे जानेंगे कि ये वेक्टर है? बोलिए, वो बोलेगा क्या किताब में, किताब में है मैं वेक्टर हूँ, मैं वेक्टर हूँ, मुझे पहचानो, ऐसा नहीं बोलेगा ना। कोई ना कोई साइन होगा ना, कुछ ना कुछ। आज की तारीख में मैं ऐसे कहूँ और पूछूँ कि ये क्या है, तो आप सब लोग चिल्लाएँगे ए है, क्या ये भी नहीं जानते, ये तो ए है। लेकिन जब पहली बार आपको बताया गया होगा क्लास फर्स्ट सेकंड में, नर्सरी में, तो ये भी एक बड़ी बात थी, ऐसा मतलब ए, ठीक है ना। तो वेक्टर आज एक नई बात है, इसकी चर्चा हो रही है, तो इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ऐसे, इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। अभी तो ऐसे आप केवल तीर जानते थे, लेकिन ऐसे वेक्टर होता है। इसमें इसको क्या कहते हैं? वेक्टर का टेल, पूंछ, और इसको क्या कहते हैं? वेक्टर का हेड। और केवल इसी तरह से रिप्रेजेंट नहीं करते हैं, इस तरह से रिप्रेजेंट करने को ग्राफिकल मेथड कहते हैं। इस तरह से रिप्रेजेंट करने को ग्राफिकल मेथड कहते हैं। ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं, मान लीजिए ऐसे किताब में लिखा है, तो ये सिंबॉलिक तरीका है वेक्टर को रिप्रेजेंट करने का, ये सिंबॉलिक तरीका है। This is symbolic way and this is graphical way, graph के माध्यम से। बात समझ में आ रही है? और सिंबॉलिक वे में एक तरीका और भी है, जैसे ए को खूब गहरा बोल्ड लेटर से ऐसे लिख दिए, ऐसे करके, तो ये मत सोचिए किताब में मिसप्रिंट हो गया है, इंक ब्लॉट हो गई है, वो क्या कहते हैं, आ, वो करते समय, मतलब प्रिंटिंग करते समय इंक ज़्यादा निकल गई है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर बोल्ड लेटर में ए लिखा है तो इसका मतलब है vector A. This is the way to represent the vector symbolically. This is the way to represent the vector symbolically and this is the way to represent the vector graphically. भाई नई बात जान रहे हैं तो पहले पहचानना तो सीखिए। चर्चा हो गई राम की, तो राम को कम से कम पहचानिए तो सही।
पहचानना पड़ेगा ना। तो अब आप देखिए, यही लिखा है, a vector is represented by a line headed with an arrow. उसका मतलब यही है, है ना। Its length is proportional to its magnitude. तो इसका जो वेक्टर का लेंथ होता है वो किसके प्रोपोर्शनल होता है? उसके मैग्नीट्यूड का। जैसे मान लीजिए दो, अगर दो न्यूटन फोर्स का वेक्टर है तो उसका मैग्नीट्यूड छोटा होगा उस वेक्टर के आगे जिसका जो फाइव न्यूटन फोर्स का वेक्टर है। ऐसा नहीं कि वेक्टर मतलब बस पूंछ और सिर होता है, ये बीच वाले पोर्शन का कोई मतलब नहीं है। बीच वाला पोर्शन उसके मैग्नीट्यूड को सिग्निफाई करता है। जितनी बड़ी लेंथ है उतना ज़्यादा मैग्नीट्यूड है उस वेक्टर का। बात समझ में आ गई ना? ये छोटी-छोटी बातें हैं, सब कुछ मैं बता चुका हूं, लेकिन छोटी-छोटी बातों से ही बड़ी-बड़ी बातें होती हैं। बात समझ में आई ना? हाँ, छोटी-छोटी बातों से ही बड़ी-बड़ी बातें होती हैं। ठीक है, छोटी-छोटी बात आप समझते जाइए तो बड़ी-बड़ी बात समझते जाएंगे, है ना। अब नेक्स्ट चीज देखिए, ऐसे एक आ गया ऐसे। अब आप देखिए, ये देखिए यहां दिखाया है A is a vector, A बराबर P Q, magnitude of A को मॉड ऑफ ए से रिप्रेजेंट करते हैं। ये सब बात आपको पता है। अगर वेक्टर का मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करना है तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? वेक्टर ए और अगल बगल दो ठो लाइन खींच देंगे। ऐसा मत कहिए कि दो ठो बॉडीगार्ड है उसके अगल बगल। इसका मतलब है magnitude of vector A, this is vector A and this is magnitude of vector A. ये मत बोलिए कि वेक्टर को बीच में कैद कर दिया है, इसका मतलब magnitude of vector A. Magnitude of vector A में यूनिट से क्या मतलब है? मैग्नीट्यूड मतलब परिमाण। जैसे वेलोसिटी है दो metre per second square west, तो दो metre per second square magnitude है और वेस्ट क्या है? डायरेक्शन है। मैग्नीट्यूड से मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड है। बात समझ में आ रही ना? अच्छा, अब नेक्स्ट देखिए टाइप्स ऑफ वेक्टर। अब बताए वेक्टर को समझ, वेक्टर पढ़ा बता दिया क्या होता है, वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं ये आपको बता दिया, ये आप जान गए, ये आप जान गए। अब आपको बता रहा है वेक्टर कितने प्रकार के होते हैं, वेक्टर कितने प्रकार के होते हैं। तो खूब मजा ले लेके इत्मीनान से देखिए। सबसे पहला है पैरेलल वेक्टर्स। पैरेलल वेक्टर, अगर दो वेक्टर इस प्रकार से हैं कि उनका <coughs> लाइन <coughs> सॉरी उनका लाइन ऑफ एक्शन आपस में पैरेलल है, जैसे ये दिखाया है, जैसे ये दिखाया है, तो ये पैरेलल वेक्टर है। कैसा वेक्टर है? पैरेलल। बस सिंपल बात, ठीक है ना। अब देखिए, those vector which have same direction are called parallel vector, angle between the two parallel vector is always zero. Simple बात है, कोई बड़ी बात नहीं है, एकदम क्लियर है। बोलो भाई। हाँ, एकदम वो फुल स्टीम में रहो, फुल वाइब्रेशन में रहो। मैं इस एज में इतना वाइब्रेशन, इतने हाई वाइब्रेशन में रहता हूँ, हर क्लास में रहता हूँ, तो अभी तो आप लोग बच्चे एकदम फुल वाइब्रेशन में रहिए। और जितना आपका वाइब्रेशन अच्छा रहेगा, वाइब्रेशन का मतलब ये नहीं नाचने लगिए निकल के, लेकिन अंदर से एकदम थम्बिंग थम्पिंग उसमें रहिए, उत्साह में रहिए, ठीक है ना। उत्साह बहुत ज़रूरी है, तो सब हो जाएगा। अब देखिए इक्वल वेक्टर्स, इक्वल वेक्टर कौन है? दो वेक्टर इक्वल तब कहे जाएंगे जब उनका इक्वल या सेम एक ही बात है, मैग्नीट्यूड भी एक हो और डायरेक्शन भी एक हो, इक्वल या सेम एक ही बात है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए किसी वेक्टर को अपने पैरेलल शिफ्ट कर दीजिए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, किसी वेक्टर को अपने पैरेलल शिफ्ट कर दीजिए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वही वेक्टर रहेगा। जैसे एक वेक्टर है, इसको अपने पैरेलल शिफ्ट कर दीजिए तो ये वही वेक्टर रहेगा जो पुराना वेक्टर है। तो इक्वल वेक्टर से क्या मतलब है? Any two vectors which are same, equal और same vector, same magnitude and same direction. तो वही बात यहां भी लिखा है, vectors which have equal magnitude and same direction are called as equal vectors और these are represented by vector A बराबर वेक्टर बी। वो बड़ी बड़ी बात है, बहुत टिपिकल बात है ये सब, टिपिकल दिमाग में बच्चे बना लेते हैं, सच बता रहा हूं। हर चैप्टर में पंद्रह से बीस बातें हैं, उन बातों को सफाई से आप समझ जाइए खूब क्लियरली, ये ये है, वो वो है, ये ये है, ये ये है, इसका वो मतलब है, उसका वो मतलब है। उसके बाद हर प्रश्न को पढ़िए, प्रश्न में क्या दिया है और क्या पूछ रहा है, उसको जल्दी से जल्दी डायग्नोस करने का सीखिए। और फिर कैसे करेंगे, तीन बात। शुरू में तो आपको सोचना पड़ेगा, इधर देखिए, नहीं करिए ऐसे, शुरू में तो आपको सोचना पड़ेगा। अरे आप मोटरसाइकिल भी चलाते हैं तो जब पहली बार मोटरसाइकिल चला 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 रहे थे तो कैसे होता था, हैं? आप सोचते थे कोई आएगा तो ब्रेक मार देंगे, कोई आएगा तो क्लच मार देंगे, स्पीड बढ़ाना सोच सोच के करते थे। और अभी क्या करते हैं कि आपसे कहा जाता है कि जाइए आपको वहां जाना है, आप कब चाबी लिए, कब मोटरसाइकिल स्टार्ट की, कब स्कूटी स्टार्ट की, कब लेकर पहुंच गए, कब सामान ले, दुनिया भर की और बात सोच रहा है, गाड़ी तो रिफ्लेक्स चला रही है आपकी। तो ऐसे ही जैसे जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ, मेरा रिफ्लेक्स पढ़ा रहा है, मेरा रिफ्लेक्स पढ़ा, लेकिन शुरुआत में मैं पढ़ाया हूँ सोच सोच के पढ़ाया हूँ। हर आदमी यही करता है, कोई तेज नहीं होता, कोई कमज़ोर नहीं होता। बात समझ में आ रही ना? तो आप शुरू शुरू में हर सवाल को देखिए धीरे धीरे और सोचिए क्या दिया है, क्या पूछ रहा है, कैसे करेंगे। शुरू में इस पर आपको सोचना पड़ेगा। और विश्वास मानिए, अब से ठीक छह महीने बाद सवाल देखते ही आपका ब्रेन अपने आप ऑटोमेटिक क्लिक कर देगा, क्या दिया है, क्या पूछ रहा है, कैसे करेंगे। फिर एक ही बात बचेगी, सॉल्यूशन और सर्किल। और सच्चाई मानिए तो सॉल्यूशन और सर्किल के लिए ही आपको एक मिनट मिलता है, सोचने का टाइम पाँच सेकंड तो आप एक्स्ट्रा है।
अभी छोटी छोटी बात सोचेंगे और बाद में पूरा पूरा एक एक आधे आधे पेज का क्वेश्चन आएगा तो आप एक सेकंड में पढ़ भी लेंगे और ऑटोमेटिक आपका दिमाग वहाँ पहुँच जाएगा कैसे कैसे करेंगे। और सी ठीक चार पाँच सेकंड बाद क्वेश्चन देखने के बाद आप सोल्यूशन चालू कर देंगे, ऑटोमेटिक होगा वो, वो स्पॉन्टेनियस होगा, है ना। तो अभी घबराइएगा नहीं, अभी धीरे धीरे करके होने लगेगा। अच्छा, अब नेक्स्ट देखिए ऐसे, अब देखिए एंटी पैरेलल वेक्टर्स। अरे बाप रे बाप, खतरनाक है ये तो। एंटी पैरेलल मतलब ऐसे दो वेक्टर जिनके लाइन ऑफ एक्शन अपोजिट हो, एक हई से जा रहा है तो एक हई से जा रहा है। एंटी पैरेलल वेक्टर जिनके लाइन ऑफ एक्शन अपोजिट है वो एंटी पैरेलल। कौन सी बड़ी बात है यार, दो वेक्टर जिनके लाइन ऑफ एक्शन अपोजिट हो, एक ऐसे जा रहा है और एक ऐसे जा रहा है। देखिए नींद में आ गए एकदम, एक ऐसे जा रहा है और एक ऐसे आ रहा है। These two vectors are called as anti parallel vectors. अब देखिए उसमें कोई बात नहीं, those vectors which have opposite directions are called as anti parallel vector and angle between them is 180 degree. बात समझ में आ रही है ना, बात समझ में आ रही है। अब नेक्स्ट चीज देखिए, निगेटिव और अपोजिट वेक्टर्स, निगेटिव और अपोजिट वेक्टर्स। हर वेक्टर का अपोजिट वेक्टर क्या होता है, उसका निगेटिव वेक्टर। ये आपको दिखाया है, ये वेक्टर है, इसका अपोजिट वेक्टर, इसका निगेटिव वेक्टर है। निगेटिव वेक्टर का अपने वेक्टर से मैग्नीट्यूड सेम होता है, डायरेक्शन अपोजिट होता है, ठीक है ना। अगर ठीक है, अगर दो इक्वल वेक्टर में एक का लाइन ऑफ एक्शन रिवर्स कर दीजिए तो निगेटिव वेक्टर बन जाएगा, हाँ, निगेटिव वेक्टर बन जाएगा। तो वही दिया है, vectors which have equal magnitude but opposite direction are called negative vectors. A B is equal to minus B A. बहुत बड़े बड़े कॉन्सेप्ट है ना ये, तो आप डायरेक्ट भी देख के जान सकते हैं, लेकिन एक दस्तूर है कि नोट्स के साथ एक बार मैं उसको कह दे रहा हूं, हर बात एक बार मैं बोल दे रहा हूं, ठीक है ना। हाँ, अब नेक्स्ट चीज देखिए, कोइनिशियल वेक्टर्स, ऐसे वेक्टर जिनका पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन का है, एक है, यानी एक ही पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन से जो वेक्टर गए हैं उनको क्या कहते हैं, कोइनिशियल वेक्टर। एक ही पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है। और हमेशा देखिए, हम्म, सुनिए, घर भी पढ़ने बैठिए, सुनिए, घर भी पढ़ने बैठिए, अकेले भी, सुनिए, आपको कोई खुश करने नहीं आएगा। बहुत लोग इस चक्कर में रहते हैं कि ये हो जाएगा तो हम खुश हो जाएंगे, उससे बात कर लेंगे तो खुश हो जाएंगे, हैं, वो मुझे टाइम दे देगा तो मैं खुश हो जाऊंगा, वो मुझे। और सच्चाई ये है कि अगर आपने खुद को खुश नहीं किया तो दुनिया की कोई ताकत आपको खुश नहीं कर सकती है। ये चैलेंज से मैं बता रहा हूं, खुद को खुद को आप खुद से आप खुश होना सीखिए। घर पे पढ़ते समय भी आप हमेशा सोचिए, सुनिए सुनिए, ये पढ़ाई एक तरीके का वरदान है। आप सोचिए कितने लोग को वो अवसर है, कितने लोग को अवसर है पढ़ने का। आप ये बताइए कितने लोग के, आप आप लोग के माँ बाप कितने कितने लोग सक्षम है जो फीस देकर अच्छी जगह पढ़ा सकते हैं। ज़्यादातर लोग तो ऐसे हैं जो जिनके पास पढ़ने का संसाधन ही नहीं है। तो यू आर ब्लेस्ड कि you have got an opportunity to be to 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 prepare for I T and medical. Always think like that. इस पे आप बोर मत होइए कि हम पढ़, पढ़ना पड़ रहा है। अरे आप सोचिए कि आपको अवसर मिला है। ज़्यादातर लोग को तो अवसर ही नहीं है पढ़ने का, संसाधन ही नहीं है, इतनी महंगी पढ़ाई है, इतनी महंगी किताबें हैं, ये सोचिए। और और जो आप धन ले रहे हैं ना, इससे बढ़कर कोई धन नहीं है। अभी आपको लग रहा है कि बहुत अच्छा समय आपका आएगा दस साल बाद, तो विश्वास मानिए सबसे अच्छा समय आपका अभी चल रहा है, इससे अच्छा समय कभी नहीं आएगा जीवन में, ठीक है ना। वो कहा जाता है ना कि विद्या धन के बारे में, न चौर्य हार्यम न राज्य हार्यम न भ्रात भार्यम न च भारकारी, और व्यय कृते वृद्धन एवं नित्यम और विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। न चोर चुरा सकता है, न राजा छीन सकता है, समझे? न चोर चुरा सकता है, न राजा छीन सकता है, न भाई बांट सकता है, और न ही इसमें भार होता है। आप फिजिक्स तैयार कर लेंगे तो आपका सर पे वेट बढ़ जाएगा का? दो तीन किलो वेट बढ़ जाएगा क्या आपके सर पे? खोप खोपड़ी पर खोपड़ी पर वेट बढ़ जाएगा? बोलिए, नहीं बढ़ेगा ना। तो न चौर हार्यम न चोर चुरा सकता है, न राज्य हार्यम न राजा छीन सकता है। कोई आपकी विद्या छीन सकता है? पैसा छीन सकता है, विद्या नहीं छीन सकता है। न चौर्य हार्यम न राज्य हार्यम और न भ्रात्य भार्यम, न भाई बांट सकता है। भाई बांट लेगा आपका? आप मेहनत किए हैं तो आपके भाई बहन बांट लेंगे? नहीं बांटेंगे ना। और न भ्रात्य भार्यम न च भारकारी, और न इसमें भार होता है, इसमें वेट होता है। ये पूरी किताब आप तैयार कर लेंगे तो आपका वेट बढ़ जाएगा। वेट पे थोड़ा सेंसिटिव हो जाती है, तो वेट वेट बढ़ जाएगा नहीं ना। तो न च भारकारी। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात देखिए जो मैं पहले दिन से बोल रहा हूँ, व्यय कृते वृद्धन एवं नित्यम। जब आप व्यय करेंगे, जितना इसको खर्च करेंगे उतना ये बढ़ता है। कोई भी धन आप खर्च करेंगे तो घटता है ना। दो सौ रुपया है, आपने पचास रुपया खर्च कर दिया, डेढ़ सौ बचाना। इसको जितना आप खर्च करेंगे उतना ही बढ़ेगा। तो व्यय कृते वृद्धन एवं नित्यम विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। और इन सब गुणों से युक्त विद्याधन क्या है? सभी धनों में प्रधान धन है। तो you should feel blessed while doing all this.
चलिए अब नेक्स्ट देख चीज देखिए, को इनिशियल तक बता के मैं आज छोड़ दे रहा हूं और, और कल मैं वेक्टर खत्म कर दूंगा। देखिए co initial vector are those vectors which have the same initial point. ये क्या है? को इनिशियल वेक्टर्स है। अगर कुछ वेक्टर इस प्रकार से हैं जिनका इनिशियल पॉइंट एक ही है तो ऐसे वेक्टर को हम कहते हैं को इनिशियल वेक्टर। बात समझ में आई बेटा? एकदम साफ है, एकदम क्लियर है? चलिए ठीक।